जो है मैंने यहाँ पर लास्ट स्टेप में बैंक अकाउंट ऐड कर दिया है, जैसे कि अपना नाम, bank account name, bank account number और this is the IFSC code. This is the loan application for iOS device और चाइना की एप्लीकेशन है। तो आप लोग बिल्कुल भी पैनिक मत करिएगा क्योंकि ये चाइना की लोन एप्लीकेशन है और चाइना की बिल्कुल नई लोन एप्लीकेशन है। मैं आपको बताता हूँ कौन सी एप्लीकेशन है। इसका नाम है रूपी शिफ्ट, बिल्कुल नई लोन एप्लीकेशन आई है। इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, लेकिन ये एंड्रॉइड की नहीं है। ओके, सो अब यहाँ पे हम करते हैं इसे नेक्स्ट। ठीक है, तो हम यहाँ पे नेक्स्ट कर देते हैं इसको। तो ये कंफर्म करने के लिए कह रहा है जो आपने बैंक की डिटेल दी है वो क्या करेक्ट है, तो ठीक है, हमारी जो बैंक की डिटेल है वो सही है। हम यहाँ पे इसको सबमिट कर देते हैं। हमारी जो प्रोफाइल है वो कंप्लीट हो गई है और यहाँ पर जो प्रोडक्ट निकल के आया है कैश करो आया है और तीन हज़ार रुपये का जो लोन अमाउंट है ये शो हो रहा है। अब यहाँ पे हम कर देते हैं इसे नेक्स्ट। ठीक है, पूरी समरी आ चुकी है, जैसे कि तीन हज़ार रुपये के लोन में आपको अट्ठारह सौ रुपये बैंक खाते में दिए जाएंगे। एंड देन इसके बाद रीपेमेंट आपको करनी होगी तीन हज़ार रुपये की। रीपेमेंट ड्यू डेट रहेगी तेईस दस दो हज़ार चौबीस। प्रोसेसिंग फीस रहेगा एक हज़ार एक रुपये प्लस जी एस टी इंक्लूड रहेगा उन्नीस रुपये। And net amount disburse with Kotak Mahindra bank account. तो यहाँ पे एक ही ई एम आई है, मतलब कि सात दिन का ही टाइम पीरियड मिलेगा भैया, ई एम आई नहीं है, सात दिन का ही टाइम पीरियड आपको मिलेगा। ऊपर की साइड भी लिखा हुआ है, अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी लिखा हुआ है कि भाई सात दिन का जो टाइम पीरियड है वो आपको देखने को मिलता है। अब चलिए यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं। डन अप्लाई करने के बाद यहाँ हमारी एप्लीकेशन जो है रिव्यू में आ चुकी है। Your application have been to submitted, now please wait for approval. ठीक है, हमारी एप्लीकेशन रिव्यू में चली गई है। अब देखना यह है कि भैया कब तक जो है ये अप्रूव होता है। एक बार जो है रिफ्रेश कर लेते हैं क्योंकि बहुत सी ऐसी एप्लीकेशन होती है जो इंस्टेंट अप्रूवल कर देती है। ठीक है, तो बहुत सी ऐसी एप्लीकेशन होती है जो इंस्टेंट रिजेक्ट कर देती है। तो हम यहाँ पे करते हैं क्लिक और दोबारा एक बार चेक कर लेते हैं कि भाई दो से चार मिनट के अंदर अंदर ये अप्रूवल हुआ होगा या फिर नहीं होगा, क्योंकि अगर ज़्यादा समय लेगा अप्रूवल करने का तो भैया समझ लीजिए जो लोन है वो आपका सक्सेसफुली अप्रूव हो जाएगा। एंड uh, बहुत रियल चांस होते हैं कि भाई इस लोन एप्लीकेशन में आपका लोन जो है रिजेक्ट हो जाए, क्योंकि देखिए एंड्रॉयड में तो थोड़ा समझ में आता है, लेकिन एप्पल के डिवाइस में बहुत रियल चांस होते हैं। तो चलिए एक बार और बारी एक बार फिर से हम चेक कर लेते हैं, क्या पता जो है कोई अपडेट आ गया होगा, क्या पता हमारी एप्लीकेशन ही अप्रूव हो गई होगी। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं दोबारा से क्लिक करके। ओके, सो अभी तक हमारी एप्लीकेशन रिव्यू में है, अभी तक पेइंग का जो ऑप्शन है वो अभी नहीं आया, जो यहाँ पे अंडर रिव्यू का ऑप्शन देखने को आपको मिल रहा है। अगर इसमें पेइंग का ऑप्शन आ जाता तो समझ लीजिए जो हमारा लोन था वो सक्सेसफुली अप्रूव हो जाता। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, हम वेट करेंगे। और बाय द वे मैं आपको बता दूं कि इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और ये लोन एप्लीकेशन सिर्फ आईफोन के लिए है, एंड्रॉयड के लिए नहीं है। तो आप लोग सिर्फ आईफोन यूजर वाले ही अप्लाई कीजिएगा, एंड्रॉयड वाले के लिए अभी कोई ऑप्शन नहीं है फिलहाल के लिए।